कभी दिनों दिन की बारिश चंद घंटों में हो जाना और फिर एक लंबे वक्त तक हिमालय के बड़े हिस्से का सूखा रहना, ये हर किसी के लिए चिंता का विषय है और हम अपनी समझ के मुताबिक अलग-अलग मौसम के जो मिजाज होता है उसे लेकर चिंता भी व्यक्त करते हैं और उसे लेकर चर्चा भी करते हैं। लेकिन सत्य और तथ्य से बड़ी कोई चीज़ नहीं होती। आखिर इसके पीछे सत्य क्या है, तथ्य क्या है, क्यों इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है और क्यों कभी लंबे वक्त तक हिमालय का एक बड़ा हिस्सा सूखा रह रहा है। हमारे साथ इस पूरे विषय पर चर्चा करने के लिए चीफ साइंटिफिक ऑफिसर सुरेशअत्री हैं। सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है ABPLIVE पर सर।
Thank you.
आ, सर, ये आम लोगों के बीच चर्चा का विषय है और साथ ही साथ चिंता का भी एक सबब बना हुआ है कि लंबे वक्त से यहाँ पर बारिश नहीं हो रही है, बर्फबारी नहीं हो रही है। तो सबसे पहले तो सर इसकी वजह जानना चाहेंगे, क्यों ऐसा हो रहा है अभी लंबे वक्त से ऐसा?
अगर आपने आईएमडी का फोरकास्ट देखा होगा तो जब मानसून सीज़न में काफ़ी ज़्यादा एक्सेसिव जो बारिशें हुई थी तो उन्होंने इस पे एक जो जब प्रोजेक्शंस निकलती हैं उसमें प्रोजेक्शंस में ये था कि इस बार मानसून के बाद जो दिसंबर 2023 तक जो प्रदेश के अंदर जो है पूरे नॉर्थ इंडिया के अंदर जो है बारिशें कम होंगी और वही हालात बने हुए हैं। और जो इसके जो कारण जो रहे हैं मेजर जो हैं, तो जलवायु परिवर्तन का दबाव पूरे क्षेत्र में है, वो कोई प्रदेश हिमाचल प्रदेश के लिए या किसी क्षेत्र स्पेसिफिक के लिए नहीं है। जितना भी हमारा ग्रीन हाउस गैस एमिशंस का जो एक फिनोमेना है तो वो बड़ी तो है ही है, और उससे जो तापमान जो एवरेज अगर आप पिछले सौ साल का अगर टेम्परेचर तापमान अगर आप किसी भी स्टेशन का उठा के देखेंगे तो आपको ये देखने में बिल्कुल साफ़ सुथरा मिलता है कि एक डिग्री के आसपास का जो है हमारा जो है एक डिग्री के आसपास जो है इस वक्त जो है वो तापमान जो है वो बढ़ चुका है।
जी।
और यही कारण है जो मेजर जो पिछले कुछ वर्षों से जो इसमें जलवायु में जो परिवर्तन आया है, तापमान में वृद्धि हुई है, कभी ज़्यादा रेनफॉल्स हो रही हैं और कभी जो है जो रेनफॉल जो है वो हो ही नहीं रही है और ड्रॉट लाइक कंडीशंस बन रही हैं।
जब आम लोग चर्चा करते हैं, हम किसी से बातचीत करते हैं, तो हमारी जितनी समझ है कि भीड़ भाड़ बढ़ रही है, गाड़ियों की संख्या ज़्यादा हो गई है या फिर पर्यटक बड़ी संख्या में आ रहे हैं, उसकी वजह से इम्पैक्ट है। लेकिन वास्तव में इसका इम्पैक्ट क्या है सर, क्यों, इसकी वजह क्या है, और ये जो छोटी-छोटी लोग चर्चा करते हैं इसका भी क्या वास्तव में असर रहता है इन सब चीज़ों पर?
देखिए, ये तो बड़े <clears throat> जो वैज्ञानिक जो तथ्य हैं बड़े प्रूव्ड हैं, और जो भी आ, हमारी ग्रीन हाउस गैस एमिशंस में सबसे मेजर जो होती हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड होती है, मीथेन है, जितना कूड़ा कचरा आप इधर उधर फेंकते हैं, आपके लोगों के आने से या गतिविधियाँ ज़्यादा बढ़ने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर आप सतत तरीके से सस्टेनेबल मैनर में अगर आप प्रयास करते हैं, हर कार्य को करते हैं, आपका जब मैनेजमेंट का प्रैक्टिसेस, जब प्रबंधन जो है किसी भी चीज़ का अगर उचित नहीं होगा, आप हर एक चीज़ का एक्सेसिव यूज़ करेंगे, बिना मतलब के आप गाड़ी को स्टार्ट करके रखेंगे, बिना मतलब के आप ईंधन की खपत करेंगे, बिना मतलब के आप हीटिंग इम्पैक्ट जो है उसको जनरेट करेंगे, तो इस तरह के हालात जो है वो कंट्रीब्यूट करते हैं ओवरऑल तापमान को। तो मैं ये समझता हूँ कि ऐसा नहीं है कि आम जनता को इसके बारे में जागरूकता नहीं है, सभी को जागरूकता है, बहुत अच्छी लिटरेसी रेट प्रदेश की है और उसका फ़ायदा हमें यहाँ पे तो होना ही चाहिए। काफ़ी ज़्यादा लोग इनिशिएटिव्स भी लेते हैं, लेकिन एट द सेम टाइम हम लोगों को सेंसिटाइज लोगों को करते रहना चाहिए। जहाँ तक ग्रीन हाउस गैस एमिशंस जो है एक्सेसिव, जैसे आपने कहा कि गाड़ियाँ ज़्यादा आ रही हैं या टूरिज़्म की गतिविधियाँ बढ़ी हैं, उनसे कोई इम्पैक्ट नहीं होता इन चीज़ों का। ये ग्लोबल फिनोमिना है, वार्मथनेस बढ़ी है और इस वक्त जो तापमान में वृद्धि आई है ये उसमें केवल जो एवरेज टेम्परेचर जो पिछले कई वर्षों से बढ़ रहा है वही नहीं है, इसके अलावा जो कारण है वो एल नीनो का भी है जो वार्मर इम्पैक्ट लेके आता है। तो इस वर्ष अभी लगभग 2024 जून तक एल नीनो का एक्सटेंडेड हमारा ये इम्पैक्ट रहेगा। तो जो गर्मियाँ हैं अभी तो गर्मियाँ भी और ज़्यादा बढ़ने वाली हैं। जो मेरा अपना एक जलवायु परिवर्तन के क्षेत्र से जो एक एक्सपीरियंस है मेरा, तो उसके मुताबिक जो प्रोजेक्शंस हमने यहाँ पे देखी हैं जलवायु परिवर्तन विभाग के द्वारा जो बनाई जाती हैं, तो अभी इसका इम्पैक्ट रहेगा।
हाँ, बारिश और बर्फ़बारी ना होने की वजह से नदी में भी जल स्तर कम हो रहा है और हिमाचल प्रदेश में हम लिफ्ट करके पानी लेते हैं, तो इसका असर आने वाले वक्त में एक वाटर क्राइसिस के तौर पर भी देखा जाएगा।
बिल्कुल, और इसके लिए प्रदेश सरकार के द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्रबंधन ऑलरेडी इस पे काम किया जा चुका है। विश्व बैंक से भी पोषित जो परियोजनाएं हैं वो चल रही हैं और जब नदी नालों में पानी नहीं होगा तो उसका इम्पैक्ट जो है हिल स्टेशंस को देखने को मिलेगा ही। और इसीलिए जो कार्यक्रम जो चाहे वो वाटरशेड के कार्यक्रम है, चाहे वाटर रिचार्ज के कार्यक्रम है, वो चलाए जाते हैं समय समय पे। लोगों को जागरूक किया जाता है कि आप वर्षा का जो जल है उसको बचा के रखें और जितना भी पानी गिरे उसको बचाएं। कैच दी रेन आपने प्रोग्राम सुना होगा जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी चलाया और प्रदेश सरकार के द्वारा भी ऐसे बहुत सारे कार्यक्रम जो हैं वो चलाए जा रहे हैं जिससे इन चीज़ों का इम्पैक्ट जो है वो कम किया जा सके।
ये जो ग्लोबल पैटर्न में बदलाव की बात लगातार आ रही है, ये एकदम से नहीं आई, लेकिन धीरे धीरे इन चीज़ों में बदलाव हमें नज़र आया है। तो जिस वक्त संभलने की ज़रूरत थी उस वक्त नहीं संभले, इस इस वजह से अब परेशानी का सामना करना पड़ रहा है।
देखिए, मैं इसको दूसरे तरीके से कहूँगा कि ग्लोबल जो चेंजेस जो आपने जो वार्मथ में जो हमारा वार्मिंग में जो ग्रेजुअल नहीं है, ये कुछ पिछले कुछ वर्षों में बहुत तेज़ी से एकदम बदलाव आया है। ये उसी की वजह से ये सारा जो एक होता है कि एक नेचुरल फिनोमिना होता है जिसमें चेंजेस आती हैं तापमान में, पोल शिफ्टिंग उसको कहते हैं। ये वो कंडीशंस नहीं है, ये एंथ्रोपोजेनिक है, मानवीय गतिविधियों की वजह से कमर्शलाइज्ड जो हमारा एक जो एक हमारा जो जो हमारी नियति बनती जा रही है, उसके कारण एक बहुत तेज़ी से इसमें जो बदलाव आया है और मैं ये समझता हूँ कि वो एक बड़ा कंट्रीब्यूटर है इस तापमान वृद्धि में।
सर, आपने समय दिया, आपका शुक्रिया।
Thank you.
तो चिंता का विषय है बर्फबारी और बारिश ना होना। सस्टेनेबल डेवलपमेंट जब हम स्कूल में थे तब से एक शब्द पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन इस शब्द का असर ग्राउंड ज़ीरो पर नज़र क्यों नहीं आता, ये अपने आप में बड़ा सवाल है। और बर्फ़बारी ना होना, बारिश ना होना, इसमें मानवीय गतिविधियों का गलत तरीके से जो रोल है, जो भूमिका है, वो भी इसमें एक अहम रोल निभा रही है। तो फिलहाल के लिए इतना ही, आप जुड़े रहिए ABPLIVE के साथ।